का stockmarket Hill में आज का स्टॉक रहने वाला है India Steel Works limited. हमारे एक सब्सक्राइबर भाई ने इस स्टॉक के बारे में डिमांड की थी कि सर आप इस स्टॉक के बारे में अपनी राय दीजिए, बताइए कि स्टॉक कैसा आपको लगता है। तो मैं वही विचार आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ। तो सबसे पहले अगर आप फंडामेंटल कंपनी का देखेंगे तो काफ़ी छोटी कंपनी है, 65 करोड़ के आसपास इनका मार्केट कैप है। एक चीज़ जो आपको नोटिस करनी चाहिए वो ये है कि कंपनी पर कर्जा बढ़ चुका है। तीन साल पहले कितना कर्जा था? 47 करोड़ का, मतलब 47 करोड़ के आसपास कर्जा था। अभी देखेंगे 131 करोड़ का कर्जा है, यानी कंपनी पर कर्जा काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आर ओ सी, आर ओ ई भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा माइनस है। एटलीस्ट कंपनी का प्रॉफिट में होना चाहिए, अगर प्रॉफिट में नहीं है मतलब कि प्लस में होना चाहिए आर ओ सी और आर ओ ई, लेकिन अगर प्लस में नहीं है तो एटलीस्ट वहाँ पर दो परसेंट या फिर ज़ीरो परसेंट के आसपास तो होना ही होना चाहिए, इतना तो कंपलसरी होता है। लेकिन इस स्टॉक में आपको आर ओ सी और आर ओ ई माइनस में देखने को मिल रहे हैं। डिविडेंड देखेंगे तो ज़ीरो परसेंट अभी तक अनाउंस नहीं किया डिविडेंड, और ऑलमोस्ट बुक वैल्यू के आसपास जो है स्टॉक ट्रेड कर रहा है। चार रुपये सड़सठ पैसे का हाई है और एक रुपये इकसठ पैसे का लो है। लगातार जो ये स्टॉक है गिरते हुए नज़र आ रहा है। बेसिकली स्टील बेस्ड ये कंपनी है, महाराष्ट्र बेस्ड कंपनी है। तो चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं कि इस स्टॉक का आगे, आगे कैसा यहाँ पे परफॉर्मेंस रहने वाला है, उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा कंपनी के अभी नंबर्स कैसे आ रहे हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी की जो नंबर्स है बहुत ज़्यादा खास नहीं है। सेल्स कंपनी की जैसी पहले थी उससे भी ख़राब अब हो चुकी है। पहले कंपनी अच्छा सेल्स जनरेट करती थी, बट अभी के टाइम में और भी यहाँ पे बेकार सेल्स कंपनी की देखने को मिल रही है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे नेट प्रॉफिट पहले minus seven point eight one था, यानी कि सात करोड़ इक्यासी लाख के आसपास लॉस था कंपनी को। अभी देखेंगे तो सेवन पॉइंट फाइव फाइव देखने को मिल रहा है, यानी लॉस कंपनी का कम नहीं हो रहा है। जैसे पहले लॉस हुआ करता था वैसे अभी भी लॉस देखने को मिल रहा है। उल्टा एक दबाव कंपनी पर ये और आ चुका है कि कंपनी को सेल्स यहाँ पे जनरेट लगातार करनी पड़ेगी, लेकिन कर नहीं पा रही कंपनी। बाईस करोड़ से सेल्स घटते घटते साठ लाख की हो चुकी है। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि कंपनी में बहुत ज़्यादा दम अभी बचा दिख नहीं रहा है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे कंपनी का जो परफॉर्मेंस है, अगर साल दर साल देखेंगे तो उसमें भी बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है। इनफैक्ट 2011 के आसपास कंपनी की काफ़ी अच्छी सेल्स थी, बट अभी घट करके केवल और केवल 24 करोड़ की रह गई है। तो मैं आपको यही बताता हूँ कि कंपनी के बिजनेस के हिसाब से कंपनी का शेयर प्राइस चलता है। अगर कंपनी के बिजनेस में कोई भी दम नहीं है तो ज़रूर एक टाइम पे स्टॉक ऊपर जाएगा, लेकिन उसके बाद तुरंत स्टॉक में गिरावट हो जाएगी मैनिपुलेशन के कारण। तो मैं आपको यही चीज़ हर वीडियो में समझाने की कोशिश करता हूँ। तो इस स्टॉक में कोई जो फंडामेंटल है वो दम बिल्कुल नहीं नज़र आ रहा है अभी तक। बाकी अच्छी बात यह है कि प्रमोटर का जो होल्डिंग है वो बिल्कुल बराबर है, पहले जितना था उतना अभी भी है। एफआई की होल्डिंग थोड़ी सी बढ़ी है यहाँ पे, डीआई की होल्डिंग देखेंगे तो डीआई की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है, बाकी पब्लिक की होल्डिंग आपको थोड़ी सी यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। तो अगर हम यहाँ पे देखें कंपनी का चार्ट, आ चुके हैं स्टॉक के चार्ट पे। अब देखिए यहाँ पे मैंने सपोर्ट ड्रॉ किया है, एक रुपये साठ पैसे के आसपास सपोर्ट है। यहाँ पे अगर स्टॉक संभल जाता है, इसके नीचे नहीं जाता है, डेफिनेटली फिर से ये चार रुपये के आसपास आ सकता है। लेकिन उसके लिए कंपनी का फंडामेंटल भी अच्छा होना चाहिए। अगर कंपनी का फंडामेंटल अच्छा नहीं है तो स्टॉक फिर से ऊपर नहीं जा पाएगा, बल्कि जिस तरह से साल भर से गिरावट हो रही है वैसे ये नीचे फिर से और भी नीचे जाने लगेगा। तो मेरे हिसाब से कंपनी का फंडामेंटल अच्छा नहीं है तो शेयर प्राइस भी और नीचे यहाँ से जा सकता है, या फिर अगर बड़े प्लेयर्स मैनिपुलेट करते हैं स्टॉक को तो फिर से स्टॉक चार रुपये के आसपास आ सकता है। ये टोटल निर्भर किस पे करेगा, बड़े खिलाड़ियों पे। वो अगर बाय करना चाहेंगे तो डेफिनेटली करेंगे, नहीं तो नहीं बाय करेंगे। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।